Hello doston, Gizmo Times Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम है चेतन, आप देख रहे हैं एक quick unboxing और फीचर ओवरव्यू irocker stix का स्नोकॉर की तरफ से। स्नोकॉर इन्फिनिक्स के अंडर का एक ब्रांड नेम है। स्नोकॉर के ऑडियो एक्सेसरीज आते हैं, TWS earbuds भी आते हैं, उसके अलावा रेगुलर ईयरफोन्स और ब्लूटूथ ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। तो ये है irocker stix और आप डिज़ाइन से ही यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो कि ये आएंगे without in ear, regular design के साथ आएंगे और यहाँ पर टच बटन के बदले यहाँ पर आपको मिल रहा है प्रेसेबल बटन कंट्रोल। और इसके मेजर फीचर्स ये रहेंगे, ये आ रहा है मतलब एटलीस्ट हम अगर यहाँ पर देखेंगे तो स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर ऑप्शन है, मगर साउंड क्वालिटी कैसा रहेगा वो अलग बात रहेगी। यहाँ पर 14.2 mm dynamic bass driver, 14.2 mm dynamic bass driver दे रहा है, इसका मतलब कि मतलब ऑडियो आउटपुट तो काफ़ी ज़्यादा ही रहेगा। और कनेक्टिविटी के हिसाब से भी यहाँ पर ब्लूटूथ का 5.0 वर्जन मिल रहा है और चार्जिंग केस 300 mAh का चार्जिंग केस है और दोनों ईयरबड्स है 40 mAh ईच। और टोटल प्ले टाइम यहाँ पर 16 घंटे का है। कंपनी ने बोला है कि 4 घंटे आपको या ईयरबड्स से मिलेगा, 12 घंटे एक्स्ट्रा आपको मिलेगा इसके केस से, मतलब 3 टाइम एक्स्ट्रा आपको केस से मिल जाएगा चार्जिंग इसका total. And hi fi high fidelity speakers इसके अंदर दिए गए हैं, जिसकी वजह से ऑडियो आउटपुट ज़्यादा रहेगा, उसके साथ साथ इसका बेस ज़्यादा होने का ये लोगों ने दावा किया है। और इसके साथ साथ टेक आउट ऑटो कनेक्शन, क्योंकि ब्लूटूथ 5.0 इसके साथ साथ ऑटो कनेक्ट फीचर भी कंपनी ने यहाँ पर इंक्लूड किया है। और music, call control, Google assistant, सब चीज़ों के लिए एक सिंगल बटन वहाँ दिया है ईयरबड के ऊपर। और यहाँ पर क्विक चार्जिंग तो मिल रहा है और उसके साथ साथ टाइप सी चार्जिंग है केस के लिए, और वो भी यहाँ पर चार्जर आपको, चार्जर नहीं केबल बॉक्स के अंदर मिल रहा है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। अब यार प्राइस यहाँ पर 1999 दिया गया है, मगर एक्चुअली इसका प्राइस है पंद्रह सौ रुपये और ये अमेज़न पर अवेलेबल है। दो कलर ऑप्शन के साथ आ रहा है, पहला कलर ऑप्शन वाइट, दूसरा रहेगा ब्लैक, और हमारे पास जो कलर आया है वो रहेगा यहाँ पर वाइट कलर। तो और बाकी features two X powerful bass, तो कंपनी बोल रही है कि डबल द रेगुलर बेस आपको यहाँ पर मिल जाएगा, और अल्ट्रा लाइट स्पोर्ट्स वेट और मल्टी फंक्शनल बटन कंट्रोल। तो जो मैंने कहा था मल्टी फंक्शन का बटन कंट्रोल का, वो चीज़ यहाँ पर कंपनी ने मेंशन किया है। पहले बॉक्स खोलते ही आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पर बुकलेट्स मिल जाएंगे। बुकलेट्स में आपको एक तो वारंटी बुकलेट मिलेगी और उसके अलावा यहाँ पर एक कंप्लीट यूज़र मैनुअल मिल जाएगी फर्स्ट टाइम यूज़र्स के लिए, जिनको अगर कंप्लीट यहाँ पर सेटअप करना हो, यूज़ करना हो इन ईयरबड्स को, तो आप इजीली इसको समझ सकोगे और यहाँ पर यूज़ कर पाओगे। चार्जिंग टाइम कंपनी ने बोला है कि 1.5 आवर्स का चार्जिंग टाइम है, मतलब पूरा का पूरा केस यहाँ पर डेढ़ घंटे में चार्ज हो जाएगा। और कॉलिंग टाइम चार घंटे, मतलब अगर आप ईयरबड्स का ही बात कर रहे हो तो चार घंटे का यहाँ पर टोटल बैटरी लाइफ आपको मिलेगा। पावर की है दोनों ईयरबड्स के ऊपर, और उसके अलावा यहाँ पर एलईडी इंडिकेटर दिया गया, माइक्रोफोन एक सिंगल माइक रहेगा, तो कोई यहाँ पर नॉइस कैंसिलेशन का अलग से फीचर कंपनी ने नहीं बताया, तो ये कॉलिंग में इतना मदद नहीं करेगा। रेगुलर कॉलिंग आप कर पाओगे, मगर उसके अंदर कोई नॉइज़ कैंसिलेशन का यहाँ पर फीचर कंपनी ने मेंशन नहीं किया है। तो वारंटी बुकलेट एक मिल रही है और अब यहाँ पर आपको जो यूएसबी टाइप सी केबल की बात की थी तो यूएसबी टाइप सी केबल आपको बॉक्स के अंदर ही मिल रही है। अब फाइनली ये रहा इसका केस और काफ़ी डिसेंट लुकिंग केस है। मैंने ऑलरेडी दो यूनिट थे तो एक यूनिट हमने यूज़ किया है। ये तो unboxing के लिए हम फर्स्ट टाइम आपको दिखा रहे हैं कि कैसा रहेगा आपको एक फीलिंग के लिए कि आ, इसका डिज़ाइन कैसा है और कैसा रहेगा इसका लुक्स एंड उसके साथ साथ फीचर्स। तो ये है snokor irocker stix और केस में अगर आप ऊपर की तरफ देखो तो एक तरह यहाँ पर ग्लॉसी फिनिश दिया है, थोड़ा सा है तो प्लास्टिक केस कम्प्लीटली, बट यहाँ पर ऊपर की तरफ ग्लॉसी है और उसके नीचे ये रहा मैट फिनिश और वाइट है, इसलिए इसका लुक तो काफ़ी अच्छा है। और इस पे स्क्रैचेस पड़ने के चांसेस होते हैं जहाँ पर ये ग्लॉसी दिया है। ग्लॉसी लुक्स के लिए अच्छा है मगर इसके ऊपर स्क्रैचेस लगने के भी काफ़ी चांसेस होते हैं। तो ये रहे ये ईयरबड्स और ये सिलेंड्रिकल इसका जो स्टेम है ये सिमिलर रहेगा थोड़ा। अगर आपको याद हो Xiaomi के जो मी ट्रू वायरलेस ईयरफोन्स है जो तीन साढ़े तीन हज़ार से चार हज़ार रुपये का प्राइस है उसका, उसके जैसा ही यहाँ पर आपको डिज़ाइन मिल रहा है और काफ़ी थिक स्टेम है। और इसलिए अगर इतने थिक स्टेम हो तो मुझे ये उम्मीद थी कि बैटरी लाइफ इससे ज़्यादा हो, मगर आपको यहाँ पर मिल रही है चार घंटे की बैटरी लाइफ ईयरबड्स में। अगर इतना मोटा स्टेम हो तो उसमें बैटरी भी मोटी होनी चाहिए, बट वो नहीं है। यहाँ पर ड्राइवर्स मोटे हैं, उसके अलावा battery life is four hours on the earbuds. अब यहाँ पर अगर डिज़ाइन की बात करें, ये रहा इसका आउटपुट और उसके अलावा आपको यहाँ पर ये इसके पोगो पिन है चार्जिंग के लिए और माइक्रोफोन इसके बॉटम में मिल रहा है और ये रहा इसका मल्टीफंक्शन बटन। तो ये मल्टीफंक्शन बटन थोड़ा सा आपको टैक्टाइल फील देगा, ज़्यादा नहीं, बट आपको इसको अंदर की तरफ पुश करना पड़ेगा ताकि आपको प्रॉपर सा रिस्पॉन्स मिले यहाँ पर। और आप जब भी इसको यहाँ पर प्लेस कर रहे हो ईजिली प्लेस कर सकते हो इसको। और थोड़ा सा अगर फर्स्ट टाइम के लिए आपको ये स्टिकर निकालना पड़ेगा, ये भी आप ध्यान में रखिए। ये रहा इसका स्टिकर, ये निकालने के बाद ही ये इसको चार्ज करना स्टार्ट करेगा। चार्ज ही नहीं, पेयरिंग के लिए भी ये रेडी करेगा, सिर्फ तभी जब आप इसको इसके अंदर लगा रहे हो। और यहाँ पर आप देख सकते हो इंडिकेटर लाइट इसका ऑन हो गया है। अब पेयरिंग के लिए ये जब आप इसको लगा रहे हो तो आप सीधा इसको यहाँ पर ओपन कर सकते हो। ओपन करने के बाद स्मार्टफोन के अंदर जाके आप ढूंढ सकते हो कि ये पेयरिंग के लिए रेडी है, है या नहीं। तो ब्लूटूथ के ऑप्शंस के अंदर अगर हम जाके यहाँ पर देखते हैं तो मैंने already Redmi Sonic bass earphones use करना स्टार्ट किया है, तो वो वहाँ पर दिख रहा है आपको। यहाँ पर इंडिकेटर लाइट्स अलग अलग मिल रही हैं, तो एक ब्लूइश और एक रेडिश है और irocker stix यहाँ पर अवेलेबल है पेयरिंग के लिए। तो यहाँ पर हम इसको टैप करते हैं और देखते हैं कि पेयरिंग हो रहा है या नहीं। So yes, pairing is done. और पेयर होने के बाद यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये रहे इसके options, contact sharing, contact sharing, input device, media audio, phone audio. तो ये चीज़ें यहाँ पर आपको अवेलेबल रहेंगी। और इसके कोडेक का सपोर्ट अगर हम बात करें तो ये कोडेक का सपोर्ट रहेगा सिर्फ एस बी सी कोडेक, जो बेसिक कोडेक रहेंगे वही यहाँ पर सपोर्टेड है, उससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं मिलने वाला। तो ये अगर हम बात करें इसके डिज़ाइन की और इसके कंफर्ट की, तो वैसे इन अ वे हम कहेंगे तो इन ईयर ऑप्शन नहीं है, तो थोड़ा सा इसके नीचे गिरने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे जब आप जॉगिंग कर रहे हो या जिम में जब कोई एक्सरसाइज कर रहे हो। मगर इन अ वे क्योंकि ये जो सिलेंड्रिकल डिज़ाइन आता है वो क्या करता है, आपके ईयर्स के पास से जब ये बाहर निकलता है सिलेंड्रिकल कोन, ये डिज़ाइन ये थोड़ा सा वहाँ पर उसको फिक्स करने की कोशिश करता है ईयरबड्स को, ताकि वो नीचे ना गिरे एंड वहाँ पर वो थोड़ी सी हेल्प कर देगा। मगर ऑडियो क्वालिटी क्योंकि एस बी सी क्वालिटी है है तो ज़्यादा इसका ऑडियो ऑडियो आउटपुट मैंने जितना यूज़ किया मुझे ऑडियो आउटपुट लेवल ज़्यादा लगे, मगर बेस अभी भी इतना थम्पिंग बेस नहीं लगा, ठीक ठाक था। ऐसे लग रहा था कि आपको अच्छी तरह से फीडबैक मिल रहा है बेस का। मगर एक बात यह है क्योंकि ये इन ईयर ऑप्शन नहीं है तो आपको ईयर्स के अंदर प्रॉपर सील नहीं मिल रहा था, तो वो जो नॉइस आइसोलेशन वाला चीज़ है वो यहाँ नहीं मिलेगा। अगर ये इन ईयर ऑप्शन होते और आपको ईयर टिप्स मिल जाती है अलग से सिलिकॉन की, तो वो आपके ईयर के अंदर बैठ के उसको आइसोलेट करता और जब भी कोई बेस हैवी सॉन्ग आप सुन रहे हो तो वहाँ पर आपको वो प्रॉपरली पता चलता है। यहाँ पर वो इतना पता नहीं चलता, मगर कॉल क्वालिटी काफ़ी ठीक लगी मुझे। और नॉइज़ कैंसिलेशन इतना नहीं है, वो तो एक है, मतलब एक कॉम्प्रोमाइज़ यहाँ पर आपको क्लियरली दिखेगा, मगर अदरवाइज़ इसका माइक्रोफोन का क्वालिटी काफ़ी ठीक ठाक था। जो आ, मेरे ऑपोजिट वहाँ जो कॉलर थे मेरे अगेंस्ट, उनको आराम से मेरा कम्प्लीटली ऑडियो सुनाई दे रहा था, मगर उनको पीछे का जो मेरा बैकग्राउंड नॉइस है वो भी इजीली पता चल रहा था क्योंकि इसमें नॉइज़ कैंसिलेशन फीचर नहीं है। तो म्यूज़िक क्वालिटी के हिसाब से मैं कहूँगा कि इट्स नॉट दैट ग्रेट, ठीक ठाक है इसका क्वालिटी, मगर है कॉल क्वालिटी में काफ़ी ठीक ठाक लगा मुझे। But battery life battery life की बात करें तो मैंने इसको यूज़ ज़्यादा नहीं किया, सिर्फ एक दो साइकिल्स के लिए यूज़ किया है, तो इतने में ही मैं बता पाऊँगा कि ये चार घंटे के आसपास तो दे रहा है जब आप म्यूज़िक सुन रहे हो। जब आप ज़्यादा कॉल्स में बात कर रहे हो तो इंटरेस्टिंग था कि इसकी बैटरी बहुत जल्दी गिर रही थी, और क्योंकि आपको स्मार्टफोन के अंदर ही इसका बैटरी परसेंटेज मिल जाता है तो आप इजीली चेक कर सकते हो, आपको पता भी चल जाता है कि कितनी बैटरी यहाँ पर बची रहती है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ब्लूटूथ के ऑप्शंस के अंदर बैटरी लेवल इज़ हंड्रेड परसेंट, क्योंकि अभी फुली चार्ज है। नए, ये तो नया सेट है, मैं जो आपको अनबॉक्स करके बता रहा हूँ, तो आपको बैटरी लाइफ पता चलते रहती है यहाँ पर, तो वो सबसे बड़ी बात है यहाँ पर बैटरी लाइफ क्योंकि पता चल रही है तो आप कंटिन्यूसली चेक कर सकते हो कि कितना यहाँ पर बैटरी यूसेज हो रहा है जब आप ईयरबड्स यूज़ कर रहे हो। और मैंने अपना जो केस यूज़ किया था इसका ईयरबड्स का, वो सिर्फ एक ही बार चार्ज किया और वो अभी तक फुली ड्रेन नहीं हुआ है। तो वो यहाँ पर एक चीज़ है कि battery life is not bad, मगर जब आप ज़्यादा कॉलिंग यहाँ पर करेंगे irocker stix के साथ तब इसकी बैटरी ड्रेन थोड़ी ज़्यादा रहेगी। तो ये था irocker stix के बारे में सब कुछ, इसका एक quick unboxing, quick feature overview और मेरा क्विक रिव्यू। और इस वीडियो में इतना। इस वीडियो को लाइक करना बोले, इस वीडियो को शेयर करना बोले और सब्सक्राइब कीजिए Gizmo Times Hindi को। देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में।